मेरे पास ये जो डिवाइस है दोस्तों रियलमी ब्रांड की है। बैक साइड में आप देख सकते हैं रियलमी की ब्रांडिंग है। इसका मॉडल नंबर आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है रियलमी 12। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Realme 12 5G। ओके, डिवाइस में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको Realme 12 5G को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका बताऊंगा। मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे-बैठे without pc विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में आप Realme 12 5G को अनलॉक कर पाएंगे, यानी कि इसका pattern, pin या password lock रिमूव कर पाएंगे। तो दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। अब ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा। जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो डिवाइस के राइट साइड की तरफ देखेंगे तो आपको तीन बटन्स दिखाई देगी। सबसे ऊपर की तरफ वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ पावर अनलॉक बटन। ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको डिवाइस को पावर ऑफ करना होगा। जब आपकी डिवाइस पावर ऑफ हो जाए तो आपको करना क्या है, ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है और ये पावर अनलॉक बटन, आपको सिंपली करना क्या है, इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकंड के लिए। ओके, फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे रियलमी का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे दोस्तों, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी ना, आप तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, और उसके बाद मैक्सिमम फाइव सेकंड तक वेट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस कंप्लीटली recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। अभी भी देख सकते हैं दोस्तों, डिवाइस हमारी पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था, सबसे पहले आपको इसे पावर ऑफ करना है। तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को आप एक साथ प्रेस करके रखें और सबसे पहले आप डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लें। ओके, डिवाइस पावर ऑफ हो गई। अब ध्यान से देखिएगा, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन को आपको फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखना है। तो ये देखिए, इन दोनों बटन को मैंने प्रेस किया। ध्यान दीजिए, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी दोनों बटन से फिंगर हटा लेंगे। डिवाइस ऑन हो गई, दोनों बटन से मैंने फिंगर हटा ली। ओके, अब फाइव सेकंड तक वेट करिए दोस्तों, तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस कंप्लीटली recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। आपको फाइव सेकंड तक वेट करना है। और ये देखिए दोस्तों, मैक्सिमम फाइव सेकंड तक हमने वेट किया और ये देखिए डिवाइस recovery mode पर एक्टिव हो गई। जब डिवाइस recovery mode पर एक्टिव होगी तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहां दोस्तों ऊपर की तरफ देख सकते हैं चाइनीज लैंग्वेज है, लेकिन बिल्कुल नीचे की तरफ आपको इंग्लिश लैंग्वेज देखने को मिलता है। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो हम सिंपल यहां इंग्लिश पे क्लिक करेंगे। अब इंग्लिश पे क्लिक करते ही दोस्तों आप ऊपर की तरफ देखिए लिख के आ गया रिकवरी, और नीचे की तरफ तीन ऑप्शन मिलते हैं, फॉर्मेट डेटा, रिबूट डिवाइस और पावर ऑफ।
आपको डिवाइस को अनलॉक करना है ना, इसका pattern, pin या password lock ब्रेक करना है, इसलिए आपको क्लिक करना होगा फर्स्ट वाले ऑप्शन पे, यानी कि फॉर्मेट डेटा पे। तो यहां से मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया। अब जैसे ही मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया तो ऊपर की तरफ देखिए यहां पे लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा, यहां पे लिखा प्लीज इंटर वेरिफिकेशन कोड और यहां पे देखिए चार अंकों का कोड है। ध्यान दीजिए दोस्तों, ये कोड कंटिन्यू चेंज होता रहता है। मेरे कहने का मतलब यह है दोस्तों कि अगर यही सेम प्रोसेस आप अपने डिवाइस में फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कोड चेंज हो जाएगा। ये देखिए कोड चेंज हो गया। तो कोड को लेकर आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो अभी आपको करना क्या है, ये कोड मैनुअली आपको एंटर करना है। तो कोड एंटर करते हैं दोस्तों, कोड है सेवन वन फाइव और लास्ट में वन। अब ये देखिए जैसे ये कोड मैंने एंटर किया तो यहां पे न्यू इंटरफेस देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा, उसके बाद लिखा है all user data will be reset और आपके पास दो ऑप्शन है, कैंसल और फॉर्मेट। फाइनली आपको क्लिक करना होगा दोस्तों फॉर्मेट पे। तो यहां से मैंने फॉर्मेट पे क्लिक किया और ये देखिए प्रोसेस होने लगा। कुछ सेकंड वेट करिए, जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा दोस्तों ना, आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा, डेटा फॉर्मेटेड। तो डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस आपकी कंप्लीटली अनलॉक हो चुकी है। तो अभी आपको क्लिक करना होगा ओके पे। तो यहां से मैंने ओके पे क्लिक किया। अब दोस्तों जैसे ही मैंने ओके पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं डिवाइस आपकी यहां पे रिबूट हो जाएगी। डिवाइस रिबूट हो गई और अब दोस्तों आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने तक। जब डिवाइस आपकी रिबूट होकर एक्टिव होगी तो आप देखेंगे आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस कंप्लीटली अनलॉक हो जाएगी। इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया Realme 12 5G को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। मुझे उम्मीद है कि मेरी वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगती है तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। और दोस्तों अगर आपको घर बैठे-बैठे किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस अनलॉक करवानी हो तो आप मुझसे कांटेक्ट करिए, मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिवाइस रिबूट हुई है ना, आपको मैक्सिमम एक मिनट तक वेट करना है, उसके बाद आप देखेंगे डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो जाएगी और आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा। अब यहां देखिए दोस्तों, मैक्सिमम हमने एक मिनट तक वेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट हुई और डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। आप देख सकते हैं दोस्तों अब डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। तो चलिए कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा इस एरो पे, यहां से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहां से आपको अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करना है, उसके बाद आप सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करें। यहां से आप नेक्स्ट पे क्लिक करें, वंस अगेन आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
ओके, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं, तो इस ऑप्शन को आप सिंपल यहां ऊपर से स्किप कर दें। यहां नीचे से आपको मोर पे क्लिक करना है, फिर से आप मोर पे क्लिक करिए, एक्सेप्ट आ गया, आप इस पे क्लिक करें। ओके, अनलॉक मेथड का ऑप्शन आ गया, तो यहां से आप चाहें तो फिर से अपने डिवाइस में pattern, pin, password, फेस या फिंगर लॉक अप्लाई कर सकते हैं। इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैंने स्किप पे क्लिक किया। यहां से सिंपल आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ओके, यहां देखिए दोस्तों कुछ यूजफुल एप्लीकेशन है, आप चाहें तो इन एप्लीकेशन को यहां से इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। फिलहाल मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैंने स्किप पे क्लिक किया। यहां देखिए नेविगेशन के दो ऑप्शन है, आपको जो पसंद आए उस पर क्लिक करें। उसके बाद आप सिंपल डन पे क्लिक करें और ये देखिए रियलमी यूआई का ऑप्शन आ गया। लास्ट में आपको मिलता है गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस Realme 12 5g पूरी तरह से अनलॉक हो गई। मैंने इस वीडियो में कंप्लीट सेटअप करके दिखा दिया। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था Realme 12 5g को अनलॉक करने का। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छी लगती है तो प्लीज दोस्तों वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching this video.